पिछले 16 साल से Bihar की राजनीति में मजबूती से अपनी उपस्थिति दर्ज करने वाले और सत्ता के शीर्ष पर बैठे Nitish कुमार किस तरह का फैसला कब लेंगे, ये कहना बड़ा मुश्किल हो जाता है। उनके करीब के लोग, उनके बगल के लोग भी नहीं समझ पाते हैं कि Nitish कुमार का अगला स्टेप क्या होगा। आपको बता दें कि Bihar में जिस तरह के राजनीतिक हलचल मचे हुए हैं, जिस तरह से Nitish कुमार बिल्कुल ही अलग थलग कहिए तो पड़ गए हैं, एनडीए में रहते हुए भी उन्हें फुल जो अपने साथियों का समर्थन पिछले पंद्रह सालों में मिला है वो मिलता नज़र नहीं आ रहा है। इन सब के बावजूद Nitish कुमार के जो तरीके हैं Nitish कुमार के काम करने का, उनके सोचने का और रणनीति बनाने का, उसमें कोई कमी नहीं आई है। अचानक से Nitish कुमार चुपचाप से बैठक बुलाते हैं अपने विधायकों के, विधान पार्षदों के, और इस बैठक में एक बड़ा टास्क दे देते हैं और ये टास्क आने वाले समय और Bihar की राजनीति का टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है। नमस्कार, भोरे भोर में आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। और जिस तरह से हम लगातार Bihar के छोटी बड़ी खबरों को आप तक पहुंचा रहे हैं, भोरे भोर में हम Bihar की राजनीति के वो पहलू आप तक पहुंचाते हैं जो कहीं ना कहीं आपको सीधा असर करती है। ऐसा ही खबर हमारे पास आया है कि Nitish कुमार ने अचानक से अपने विधायकों और विधान पार्षदों के साथ साथ पदाधिकारियों की बैठक बुलाई और इस बैठक को बड़ा ही गुप्त तरीके से रखा गया था, जिसकी सूचना मीडिया को नहीं दी गई थी। इस बैठक में Nitish कुमार ने कहीं ना कहीं जदयू आगे क्या करेगी उसको तय करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने सत्र में आगे की रणनीति भी तय की है कि आने वाले जो तीन चार दिन बचे हुए हैं उसमें किस तरह से जनता दल यूनाइटेड एक्ट करेगी। जदयू ने तय की कि जारी सत्र में उनकी रणनीति क्या होगी और Nitish कुमार ने एक एक बिंदु पर अपना विचार रखा और यही नहीं, उन्होंने विधान पार्षद और विधायकों को नसीहत भी दिया। Nitish कुमार ने सीधी तौर पे बोला कि विकास हमारी पूंजी है और इस पूंजी को हम हर हाल में आम जनता तक थाती के रूप में पहुंचाते रहेंगे। साफ तौर पे उन्होंने कहा कि विपक्ष के किसी भी प्रलाप और किसी भी अनर्गल बातों का जवाब देना हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि Nitish कुमार ने स्पष्ट तरीके से कहा कि जोर से वही बोलता है जो चोरी करता है। हम Bihar के विकास की बात करते हैं और Bihar के विकास के लिए ही हम संकल्पित हैं। बात बहुत सारी हुई, विधानसभा में शराब के बोतल निकलने की बात हुई, शराबबंदी को लेकर के बात हुई, शराबबंदी में जिस तरह से विपक्ष हमला कर रहा है उसकी बात हुई।
नीति आयोग के रिपोर्ट की भी बात हुई, जिसकी चर्चाएं आपने विधानसभा के पटल पर भी देखा होगा कि जब नीति आयोग की रिपोर्ट को लेकर के बहुत सारी बातें हो रही थी तो स्पष्ट तरीके से Nitish कुमार ने कहा कि जो रिपोर्ट हमारे पास तक पहुंची ही नहीं उस पर मैं जवाब क्या दूंगा, जब तक मैं देख नहीं लेता तब तक मैं यूं ही किसी बातों को नहीं देता। और उन्होंने तेजस्वी यादव के सवालों के जवाब को देते हुए स्पष्ट तरीके से कहा था और ये संकेत था, स्पष्ट बता रहा था कि कहीं ना कहीं जिस तरह के चेहरे नजर आ रहे थे दोनों के, वो बता रहा था कि दोनों भीतर ही भीतर कोई ना कोई प्लानिंग तो जरूर कर रहे हैं। आने वाले समय को लेकर के, Bihar को लेकर के बहुत सारी बातें हुई। आपको पता है कि Nitish कुमार की पांच लोगों की एक कोर कमेटी है। इस कमेटी में अक्सर आपने देखा होगा कि ललन सिंह मौजूद रहते हैं, इसके साथ विजय कुमार चौधरी मौजूद रहते हैं, अशोक चौधरी मौजूद रहते हैं, संजय झा मौजूद रहते हैं। इसके अलावे और भी कुछ लोग हैं, श्रवण कुमार हैं इत्यादि, उनके कोर टीम का हिस्सा है और इनके साथ वो मंत्रणा करते हैं। लेकिन इस मंत्रणा में Nitish कुमार ने स्पष्ट तरीके से कहा कि विकास हमारी पूंजी है, सदन से लेकर सड़क तक विपक्ष के अनर्गल प्रलाप और इस प्रलाप को कहीं ना कहीं जो बातें कहने लायक हैं, जो बातों का हम प्रतिकार कर सकते हैं, वो मुंहतोड़ जवाब देने में पीछे नहीं हटना चाहिए हमारी टीम को। उन्होंने विधानमंडल दल की बैठक को संबोधित करते हुए और भी कई बातें कही और उन्होंने कहा कि विधान पार्षदों से कि स्पष्ट लोगों को बताएं कि Bihar कहाँ था और अभी कहाँ है। सरकार शराबबंदी की पूर्ण कामयाबी से सब कुछ कर रही है। हम शराबबंदी को लागू करने का संकल्प लिए हैं और ये संकल्प हम पूरा करके ही मानेंगे। उन्होंने कहा कि आप लोग भी इसमें अपनी सार्थक भूमिका निभाएं और एक्शन मोड में रहें। आम जनता को ये भरोसा दिलाएं कि हमने जब प्रण किया है तो हम पूरा भी करेंगे। उन्होंने कहा कि हमने सभी तबकों के लिए काम किया है, ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जिसमें हमारी सरकार की उपलब्धि नहीं है। हमारा सूत्र है विकास और इस विकास के रास्ते में न्याय जरूरी है, इसलिए हमने न्याय के साथ विकास का धारा दिया है और न्याय के साथ विकास में हम किसी भी तरह का कोताही नहीं बरतेंगे। स्पष्ट तरीके से Nitish कुमार ने कई ऐसी बातें कही और इन बातों में Nitish कुमार के जो पुरानी जो शैली थी उस शैली में लौटते नजर आए। उन्होंने कई तरह की समस्याओं का भी जिक्र जो हुआ उस पर भी अपने वक्तव्य रखे, अपने विचार रखे। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जो भी समस्या, दिक्कत, परेशानी हो सरकार को खुल करके आप लोग बताएं, समाधान करने के लिए हम हर तरह से तैयार हैं, कोई भी कसर समाधान का नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा कि जनता मालिक है और आप सब उनके सेवक हैं, इस बात को हर स्थिति में कभी भी भूलिएगा मत। बैठक में चौदह लोग शामिल हुए थे और अपनी बातें वो रख रहे थे।
इसके हवाले से उन्होंने मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि हम अपनी सरकार की उपलब्धियां, काम और सामाजिक कुरीतियों, खासकर शराबबंदी के खिलाफ अपने अभियान को लेकर आम लोगों के बीच जाएंगे। बैठक में जदयू के प्रदेश अध्यक्ष भी शामिल थे और विजय कुमार चौधरी शामिल थे, श्रवण कुमार शामिल थे, महेश्वर हजारी शामिल थे, देवेश चंद्र ठाकुर शामिल थे, विधान पार्षद के और भी सदस्य शामिल थे। लेकिन इन सब के बीच में Nitish कुमार जो सबसे महत्वपूर्ण बात कही वो था कि जैसे ही पंचायत चुनाव खत्म होता है हम अपने फैसले पर अडिग हैं और हम Bihar के दौरा पर जाएंगे। Nitish कुमार का ये फैसला कहीं ना कहीं कि पंचायत चुनाव खत्म होते ही हम जिलों के दौरा पर जाएंगे, ये कहीं ना कहीं आने वाले Bihar की राजनीति की तरफ इशारा कर रहा है। इससे पहले भी Nitish कुमार कई बार Bihar दौरा पर निकल चुके हैं और आम जनता से उन्होंने उनके अ, सरकार के उपलब्धियों को, उनके कार्यों को और नाकामियों को भी सुना है और रात में जग रह करके लोगों से अपनी विचार लिए हैं। इस काम के लिए उन्होंने कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा को लगाया था और उपेंद्र कुशवाहा लगातार Bihar दौरे पर थे। इन सारी बातों को लेकर के कहीं ना कहीं शराबबंदी की जो स्थिति है उस पर भी Nitish कुमार ने स्पष्ट तरीके से कहा कि हर हाल में इसे लागू करना होगा। इस सबके साथ उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा कि जागरूकता अभियान बहुत ज़रूरी है। लोग शराब के नुकसान को अच्छी तरह से समझ रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो हमें बदनाम करने की कोशिश करते हैं। इसके लिए हम चौतरफा लोगों को शराबबंदी के लिए जागरूक होने का बात करेंगे और उन्हें जागरूक करेंगे भी। पूर्ण कामयाबी के लिए आम लोगों का सहयोग बहुत ज़रूरी है। उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा कि हम इसी अभियान के तहत लोगों से मिलेंगे तो वहाँ भी शराबबंदी का शपथ दिलवाएंगे। इसके साथ ही Nitish कुमार ने और भी कई मुद्दों पर बात की, लेकिन सरकार और सरकार में बैठे जो दल हैं उनके व्यवहार और विचार को लेकर के Nitish कुमार ने जो बातें कही वो अब तक बाहर नहीं आया है। लेकिन एक बात तो तय नज़र आ रही है कि जिस तरह से Nitish कुमार ने इमरजेंसी मीटिंग बुला करके और अपने कोर टीम के सदस्यों के साथ ये मंत्रणा किया है, उसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। चर्चा इस बात की हो रही है कि Nitish कुमार की इस गुप्त मीटिंग और चुपचाप की गई इस मंत्रणा पर कहीं ना कहीं Nitish कुमार जो वर्तमान परिस्थिति में विपक्ष के सामने अपने सहयोगियों का सहयोग नहीं पा रहे हैं, वो भी बातें थी। और इसके साथ ही जिस तरह से एक्ट हो रहा है, आने वाले समय में पंचायत चुनाव खत्म होते ही पांच राज्यों में जो चुनाव होने हैं और पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश में भी चुनाव है, इसको लेकर के भी कई तरह की योजनाएं और अपने साथियों के साथ साथ विरोधियों पर दबाव बनाने के बनाने की भी कहीं ना कहीं इसके पीछे रणनीति Nitish कुमार की रही है। Nitish कुमार की रणनीति अक्सर उस बातों को लेकर के रही है जिन बातों से उनकी सरकार पर कोई असर न पड़े, उनकी कुर्सी पर कोई असर न पड़े। एक बार फिर से Nitish कुमार की ये समीक्षा बैठक अपने कोर टीम के सदस्यों को बुला करके और पूरी तरह से अलर्ट मोड में लाने का मतलब आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी सदन में Nitish कुमार के साथ खड़े होने का पूरा पूरा कोशिश कर रही है, प्रयास कर रही है, इसमें कितनी सच्चाई है और Nitish कुमार इसको कितना अपने लिए सार्थक मानते हैं। आने वाले समय में जो पांच राज्यों के चुनाव होने हैं और विधानसभा की कार्रवाई खत्म होते ही जैसे ही चुनाव की बिगुल फूके जाएंगे, उसके बाद से कहीं ना कहीं एक बात तो नजर आएगी कि अब खुल करके जदयू और भारतीय जनता पार्टी सीट शेयरिंग के समझौता से लेकर के उत्तर प्रदेश चुनाव तक एक दूसरे के आमने सामने होगी। देखने वाली बात यह होगी कि Nitish कुमार की टीम ने और Nitish कुमार ने स्पष्ट तरीके से कह दिया है कि वो पिछली बार की तरह गलती नहीं करेंगे। इस बार उत्तर प्रदेश का चुनाव वो बड़ी मजबूती से लड़ेंगे और लगभग डेढ़ सौ सीटों पर लड़ने का उन्होंने घोषणा भी कर दिया था। उत्तर प्रदेश चुनाव में Nitish कुमार को साथ लाने के लिए एक भले ही छोटे मन से हो या फिर मजबूरी में हो, भारतीय जनता पार्टी ने एक फैसला जरूर लिया है और इसके लिए Nitish कुमार के सामने प्रस्ताव भी रखा है। इन सब बातों को लेकर Nitish कुमार का जो एक्शन है, एक्ट है, वो बहुत कुछ कह रहा है। उत्तर प्रदेश से पहले क्या Bihar में Nitish कुमार कोई बड़ा फैसला लेंगे? इस बैठक से तो बहुत कुछ निकल करके आ रहा है, लेकिन जब बातें खुल करके नहीं आई हैं तो कयास ही लगाया जा सकता है और हम जो कयास लगा रहे हैं वो यही कह रहा है कि Nitish कुमार कहीं ना कहीं पूरी तरह से अलर्ट मोड में है और अपने विधायकों को, विधान पार्षदों को बुला करके अगर वो बैठक करना है तो निश्चित रूप से कोई बड़ी बात होगी, उनके दिमाग में कोई ना कोई योजना जरूर है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। हमारी पूरी नज़र Nitish कुमार के हर एक्शन पर है, आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।